हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे bpsc67th मेंस के लिए बिहार में पाश्चात्य शिक्षा का विकास और डॉक्टर राम मनोहर लोहिया तथा उनके सामाजिक आर्थिक चिंतन। दो टॉपिक से संबंधित इस वीडियो में चर्चा होगी, जिसमें आप मूल्यांकन भी कर सकते हैं, आलोचना भी कर सकते हैं, उसकी व्याख्या कर सकते हैं, उसका वर्णन कर सकते हैं, टिप्पणी कर सकते हैं। जितना कुछ पूछा जा सकता है आप वो सब लिखने में सक्षम हो जाएँगे। ठीक है, तो शुरुआत करेंगे 1813 से 1947 तक बिहार में पाश्चात्य शिक्षा का विकास कैसे हुआ। और इसमें जो प्रश्न हो सकता है कि उन्नीसवीं शताब्दी, उन्नीसवीं और बीसवीं शताब्दी के बीच बिहार में पाश्चात्य शिक्षा का विकास, यही प्रश्न अठारह सौ अट्ठावन से 1914 तक बिहार में पाश्चात्य शिक्षा का विकास, कुछ ऐस इस तरीके के प्रश्न हो सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम थोड़ा सा परिचय देते हैं, जैसे कि भूमिका के रूप में बोल सकते हैं उसको। अक्सर होता है कि भूमिका और परिचय दोनों में आप लोग थोड़ा सा डाइवर्ट हो जाते हैं, और अगर यहाँ ठीक भी रहते हैं तो प्रश्न को आगे लिखने में आप परेशान हो जाते हैं, मतलब कि आप दिशा को बदल देते हैं पूरी तरह से, जो कि सही नहीं है। शब्द को पूरा करने के लिए आप कुछ भी लिखते लिखते चले जाते हैं, जो कि एक सही तरीका नहीं हो सक, हो सकता। बात करेंगे बिहार प्राचीन काल से ही शिक्षा का प्रमुख केंद्र रहा है। अभी नोट्स हमने भी बनाए हैं, इसमें लिखावट भी हमारी है, ठीक है। बिहार प्राचीन काल से ही शिक्षा का प्रमुख केंद्र रहा है। नालंदा, विक्रमशिला जैसे विश्वविद्यालय में भारत तथा अन्य देशों से छात्र शिक्षा ग्रहण करने आते थे, लेकिन समय के साथ याद रखना शैक्षिक केंद्र के रूप में इसका अवसान भी होता चला गया है। ठीक है, आप ध्यान रखिएगा। और आधुनिक काल में बिहार की शैक्षिक गतिविधियों में काफ़ी तेजी आई, जब अंग्रेजों के नेतृत्व में इसका संपर्क पाश्चात्य शिक्षा से हुआ था। अब बात करेंगे अब तक शिक्षा के विकास में राज्य की भूमिका जो रही वो सीमित और परोक्षतः ही थी, लेकिन अब राज्य के नेतृत्व में, वर्तमान की बात कर रहे हैं हम, शिक्षा का सुव्यवस्थित विकास हुआ। यद्यपि इसका आरंभ करने वाले ब्रिटिश सत्ता का प्रमुख उद्देश्य, उनका प्रमुख उद्देश्य क्या था आपको पता होना चाहिए कि भारतीयों का एक ऐसा वर्ग तैयार करना था जो रंग और रूप से तो भारतीय ही रहेंगे, लेकिन विचार और रुचि से वो अंग्रेज होंगे, ब्रिटिश राज्य के समर्थक होंगे तथा ब्रिटिश वस्तु का बेहतर उपभोक्ता भी हो सकते हैं।
इस उम्मीद से ये शिक्षा का विकास ब्रिटिश सत्ता के द्वारा किया गया था, ठीक है। आधुनिक भारत में अंग्रेजी भाषा और पाश्चात्य शिक्षा का आरंभ हुआ है अट्ठारह सौ तैंतीस एटीन थर्टी थ्री के चार्टर एक्ट के द्वारा, जो मैकाले समिति का गठन हुआ था, ध्यान रखना। इसी पद्धति के लागू होने के साथ इसकी शुरुआत हुई थी और बेंटिक की सरकार, लॉर्ड विलियम बेंटिक, जो भारत के पहले गवर्नर जनरल भी थे, मार्च 1835 1835 को घोषणा की कि शिक्षा के लिए जो भी कोष मंजूर है उसे केवल अंग्रेजी शिक्षा के लिए खर्च करना सर्वोत्तम है। मैकाले का प्रस्ताव था। मैकाले प्रस्ताव के अनुरूप 1835 में बिहार की बात कर रहे हैं, क्योंकि भारत की बात तो कर नहीं रहे हैं, तो बिहार के ही बारे में बात करेंगे। 1835 में पटना में एक जिला स्कूल की स्थापना हुई और तथा पूर्णिया, आरा, भागलपुर, छपरा, मुजफ्फरपुर, देवघर, हजारीबाग, देवघर तत्कालीन बिहार का एक हिस्सा था, आज के समय में वो झारखंड में पड़ता है, ध्यान रखना है भी। हजारीबाग आदि जगहों पर भी जिला स्कूल स्थापित किए गए। उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध तथा बीसवीं सदी के पूर्वार्ध में ये जिला स्कूल जो रहा वो बिहार में पश्चिमी शिक्षा के केंद्र के रूप में उभर कर सामने आया और आज भी इसकी महत्ता निर्विवाद है, ठीक है। बिहार में पाश्चात्य शिक्षा के विकास में अठारह सौ चौवन का वुड्स डिस्पैच और 1917 का सैडलर आयोग भैया महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ध्यान रखना, इसको हमें भूलना नहीं है, ठीक है। वुड्स डिस्पैच ने क्या किया देखो, वुड्स डिस्पैच ने जहां पर व्यावसायिक शिक्षा तकनीकी विद्यालय की स्थापना पर बल दिया, वहीं पर सैडलर आयोग जो कि 1917 में बना था, याद रखना, उन्होंने व्यावहारिक विज्ञान प्रौद्योगिकी डिप्लोमा डिग्री की उपाधि हेतु व्यावसायिक कॉलेज खोलने की आवश्यकता पर बल दिया। बुश डिस्पैच सैडलर आयोग की अनुशंसा के अनुरूप बिहार सहित पूरे भारत में समय-समय पर उच्च शिक्षा, विज्ञान प्रौद्योगिकी आदि के लिए आवश्यक संस्थानों की स्थापना की जाती रही, ठीक है। अब हम ये थोड़ा सा बात कर लिए हैं तो हमें अब बात करना होगा, जैसे कि हम कई बार क्या करते हैं, पैराग्राफ में ही सब समेटने की कोशिश करते हैं, तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि एक हमें पॉइंट्स भी याद होने चाहिए। आप चार छः पॉइंट्स याद रखेंगे तो उससे आपका बहुत बेनिफिट रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे पॉइंट के रूप में उच्च शिक्षा के क्षेत्र में विकास, इससे बहुत आसानी भी होती है प्रश्न को लिखने में। उच्च शिक्षा के क्षेत्र में जो विकास हुआ, अठारह में पटना में, मतलब पटना कॉलेज की स्थापना की गई जिले, जिसे आगे चलकर मानविकी विषयों की उच्च शिक्षा में उत्कृष्ट मानक स्थापित किया गया था। इसी कड़ी में अठारह सौ नवासी एट्टीन एट्टी नाइन में बिहार नेशनल कॉलेज की स्थापना हुई और उन्नीस सौ सत्रह में पटना कॉलेज की कला संकाय में स्नातकोत्तर जो हम बात करते हैं पोस्ट ग्रेजुएट विभाग खोले गए। 1917 में पटना विश्वविद्यालय की स्थापना पश्चिमी तर्ज पर, पश्चिमी शिक्षा की तर्ज पर, सॉरी, पश्चिमी शिक्षा की तर्ज पर आधारित बिहार का पहला विश्वविद्यालय स्थापित किया गया था। ध्यान रखना। अब हम देखेंगे विज्ञान के क्षेत्र में विकास कैसे हुआ। तो उन्नीस सौ उन्नीस में विज्ञान संबंधी उच्च शिक्षा के लिए पटना कॉलेज में भौतिकी और रसायन शास्त्र विभाग खोले गए थे। याद रखना, विज्ञान संबंधी उच्च शिक्षा देने के लिए 1928 में एक स्वतंत्र विद्यालय की हैसियत से पटना साइंस कॉलेज की स्थापना हुई। तो कब हुई थी, थोड़ा सा वर्ष भी याद रखना, क्योंकि आप कभी-कभी गलत वर्ष लिख देते हैं, वो आपका अंक काट सकता है। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, तो फैक्ट भी सही होना चाहिए। आगे हम देखेंगे कृषि क्षेत्र में विकास हुआ है। तो कृषि शिक्षा के क्षेत्र में जो विकास हुआ, बिहार में कृषि विकास के लिए क्या किया गया कि पूसा में 1902 में एक अमेरिकी हेनरी फिलिप्स थे, इनके अनुदान से एग्रीकल्चरल रिसर्च सेंटर और एक्सपेरिमेंट फार्म की स्थापना हुई, जिसका उद्देश्य क्या था? उद्देश्य भैया साफ है कि कृषि अनुसंधानों को बढ़ावा देना था तथा कृषि के क्षेत्र में अधिकाधिक वैज्ञानिक यंत्रों को बढ़ावा देना था। बात करेंगे स्वास्थ्य और चिकित्सा के क्षेत्र में जो विकास हुआ, तो उसमें विकास हुआ बिहार के लिए बेहतर स्वास्थ्य सेवाएँ उपलब्ध कराने और चिकित्सकों को तैयार करने के उद्देश्य से 1925 में Patna medical college and hospital और उन्नीस सौ सैंतालीस नाइनटीन फोर्टी सेवन में Darbhanga medical college and hospital की स्थापना की गई। ठीक है, पशुधन के क्षेत्र में भी विकास हुआ है। पशुधन शिक्षा के क्षेत्र में विकास 1930 में याद रखना, पशुधन चिकित्सा और पशुधन विभाग के लिए पटना वेटरनरी कॉलेज की स्थापना की गई। फिर खनिज संसाधन क्षेत्र में जो विकास हुआ, अविभाजित बिहार खनिज संसाधनों की उपलब्धता को ध्यान में रखते हुए उसके उचित दोहन के लिए 1926 में इंडियन स्कूल ऑफ माइंस की स्थापना की गई, जिसका प्रमुख उद्देश्य था खनिज संसाधनों से खनिज संसाधनों को बढ़ावा देना। इसके अलावा पटना इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना तकनीकी अभियान तकनीकी और अभियांत्रिकी शिक्षा के रूप में की गई थी। नारी शिक्षा के क्षेत्र में भी विकास हुआ। 1914 में बिहार उड़ीसा सरकार ने नारी शिक्षा के संबंध में जांच पड़ताल के लिए एक समिति बनाई, जिसने महिलाओं में उच्च शिक्षा के विस्तार के लिए बांकीपुर और कटक, कटक मतलब उड़ीसा, कन्या विद्यालय में इंटरमीडिएट की शिक्षा आरंभ करने का सुझाव दिया। साथ ही सरकार ने फैसला किया कि प्रत्येक कमिश्नरी में आर्थिक सुविधा अनुसार कम से कम एक कन्या विद्यालय अवश्य खोला जाए। ठीक है, ये सुझाव दिया था उस समिति ने। बात करेंगे इसके आगे, बात करेंगे तो 1927 में बिहार उड़ीसा में शिक्षा पाने वाली लड़कियों की संख्या थी पॉइंट सेवन परसेंट। उन्नीस सौ उनतीस में हार्टोग समिति जो आई थी, उन्नीस सौ उनतीस में रही, ध्यान रखना, ने बिहार का उल्लेख करते हुए बताया कि लगभग 25 लाख लड़कियों में मात्र एक दशमलव सोलह लाख लड़कियाँ ही विद्यालय में शिक्षा प्राप्त कर रही थीं। उनमें से ज़्यादातर जो महिलाएँ थीं वो प्राथमिक स्तर पर शिक्षा ले रही थीं। आगे चलकर 1947 में बालिकाओं की शिक्षा के लिए सेंट जोसेफ स्कूल खोला गया। ठीक है, अब यहाँ तक तो हो गई शिक्षा की बात। अब हम स्वयंसेवी संस्थाओं की भूमिका भी देख लेंगे, शिक्षा के विकास में इनकी क्या भूमिका रही है। तो इनकी भूमिका की अगर बात करेंगे तो पाश्चात्य शिक्षा के प्रचार प्रसार में स्वयंसेवी संस्थाओं, प्रमुख व्यक्तियों ने भी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिसमें आर्य समाज का नाम ले सकते हैं, ब्रह्म समाज का नाम ले सकते हैं, ईसाई मिशनरियों का नाम भी ले सकते हैं हम। आर्य समाज द्वारा वैदिक, आर्य समाज ने क्या किया, वैदिक संस्कृति और पाश्चात्य संस्कृति के बेहतरीन मूल्यों को एकीकृत करते हुए दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज की स्थापना की गई। ब्रह्म समाज के तत्वावधान में राम मोहन राय सेमिनरी की स्थापना पटना में हुई थी और मुस्लिम धर्मावलंबियों के बीच पाश्चात्य शिक्षा के प्रसार के लिए अनेक संगठनों की स्थापना की गई, जिसके प्रेरणा स्रोत, जिसका प्रेरणा स्रोत बना अलीगढ़ आंदोलन। 1827 में इमदाद अली ने मुजफ्फरपुर में, मुजफ्फरपुर बिहार में साइ-, बिहार साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना की गई। किसके द्वारा? इमदाद अली के द्वारा। पटना में मोहम्मडन एजुकेशनल सोसाइटी द्वारा 1886 में मोहम्मडन एंग्लो अरेबिक स्कूल की स्थापना हुई। ईसाई मिशनरियों ने भी काम किया है। ईसाई मिशनरियों ने क्या किया, ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार के लिए कई शिक्षण संस्थानों की भी स्थापना की थी। अब देखिए, इसकी आलोचना भी करनी है। आलोचना क्योंकि आपको करनी पड़ सकती है, हो सकता है प्रश्न में पूछ लिया जाए कि इसकी आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए, तो आपको आलोचनात्मक व्याख्या करनी होगी, समालोचनात्मक व्याख्या करनी है, समालोचनात्मक व्याख्या करनी पड़ेगी। तो इस बात को आपको ध्यान में रख के चलना है। तो आलोचना की अगर बात करेंगे तो देखिए, सबसे पहली आलोचना है कि भारतीयों का एक विशेष वर्ग तैयार करना था। कैसे? कि औपनिवेशिक सरकार का जो शिक्षा का विकास था वो इसलिए था, इस उद्देश्य था कि भारतीयों का एक ऐसा वर्ग तैयार हो जाए जो रंग रूप से तो भारतीय ही रहे, लेकिन विचार और रूप में अंग्रेज हो जाएं ये लोग। ठीक है, अगला पॉइंट जो बनेगा, ब्रिटिश राज का समर्थक, वो अपना समर्थक चाहते थे। अंग्रेजों द्वारा भारत में किए गए शिक्षा का विशेष शिक्षा के विकास का उद्देश्य प्रमुख रूप से भारत में छोटे मोटे काम करने के लिए करने वाला वर्ग तैयार करना था और प्रत्येक स्थिति में अपने समर्थक जुटाना था, क्योंकि उनका मानना था कि यह वर्ग पढ़ा लिखा होकर समाज के एक बहुत बड़े भाग को हमारे समर्थन में तैयार कर देगा। ठीक है, ये इनकी मंशा रही है, ये इनको उम्मीद रही। ठीक है, अगला है जो पॉइंट है आलोचना में, औद्योगिक वस्तु का बेहतर उपभोग जो हमने परिचय या भूमिका में दिया था, उसी को हम यहाँ पे देख रहे हैं। भारत में हाथ से बने खादी वस्त्र पहने जाते थे, पहले आपको भी पता है। अब क्योंकि ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हुई थी, तो जहाँ पर मशीन से तैयार माल माल तैयार किया जाता था, अब उसके लिए एक बहुत बड़े बाज़ार की ज़रूरत हुई। तो ज़रूरत जब महसूस हुई तो वो बाज़ार बाज़ार जो मिलेगा वो कहाँ मिलेगा, उसके लिए भारत को चुना जाएगा। तो भारत में बाज़ार तैयार कब होगा? जब उसकी खरीद बढ़ेगी। और खरीद कब बढ़ेगी? जब लोगों में ऐसी भावना जगेगी, ठीक है। तो लोग जब ऐसी भावनाएँ उनके अंदर जगेंगी कि ये खादी का वस्त्र नहीं तो ये तय बढ़िया कपड़ा पहनना चाहिए, बढ़िया मतलब अच्छे अच्छे सूट बूट में रहना चाहिए, तो वो क्या करेंगे, उनके सामान पर आश्रित हो जाएंगे और उनका मार्केट क्या हो जाएगा, चलने लगेगा, ठीक है। तो ये सबसे बढ़िया मौका इन्होंने देखा था। परिणाम क्या निकला शिक्षा का? जो परिणाम निकला, देखो परिणाम भी है, आलोचना भी है, लेकिन परिणाम भी है। परिणाम भाई देखिए, परिणाम के रूप में अगर हम देखेंगे तो याद रखना यहाँ पे कि उसके लिए भारत में जो स्वतंत्रता या स्वाधीनता आंदोलन हुआ है, उसमें इस शिक्षा के विकास ने महत्वपूर्ण योगदान दिया है, लोगों को एकजुट किया है, ठीक है, लोगों के वेशभूषा में बदलाव किया है, विचार में भी बदलाव किया है। तो जब इन सब में विचार हो रहा है तो कहीं ना कहीं लोग एकजुट होंगे और आंदोलन करने के लिए जुड़ संगठित भी होंगे, क्योंकि लोगों को एक दूसरे की परेशानी समझने का मौका भी मिलेगा। जैसे रेलवे का विकास इन्होंने किया, डाक तार सेवा की शुरुआत की, ठीक है, तो प्रेस का विकास किया, इन सब की वजह से ये सारी चीज़ें होनी निश्चित हैं। तो परिणाम निकलेंगे, लोगों की समझ बेहतर हुई है, एक दूसरे से जुड़ने का मौका मिल गया, वैश्विक घटनाओं से वो लोग अवगत होने लगे हैं, ठीक है, राष्ट्रीयता की भावना का विकास हुआ, वर्ग संघर्ष की थोड़ी बहुत समाप्ति तो हो ही गई थी, क्योंकि हिंदू मुस्लिम एकता पर बल दिया जाने लगा था, ठीक है, वो भारतीय होने पर गर्व करते थे, ठीक है, किसी जाति या किसी धर्म के होने पर गर्व नहीं करते थे, बल्कि वो एक भारतीय होने पर गर्व करने लगे थे, ठीक है। अंततः क्या हुआ, राष्ट्रीय आंदोलन की शुरुआत हुई, विदेशों में इसे प्रसारित करने का प्रयास भी किया गया, जिसके चलते देश को आज़ादी मिलना संभव हुआ था। अगर हम उपरोक्त विश्लेषण देख लेते हैं, मतलब हमने विकास भी देखा, उसकी आलोचना भी देखी, उसका हमने परिणाम भी देख लिया, तो हमें ये पता हो गया कि हम ये कह सकते हैं भैया कि औपनिवेशिक काल के दौरान बिहार में पाश्चात्य शिक्षा के विकास में राज्य साथ में स्वयंसेवी संस्थाओं ने और व्यक्तिगत प्रयत्नों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। यद्यपि औपनिवेशिक शासनकाल के दौरान पाश्चात्य शिक्षा और तकनीकी शिक्षा का विकास वांछित मात्रा में और गुणवत्ता के साथ तो नहीं हुआ, लेकिन इन्हीं प्रयासों ने आधुनिक बिहार के शैक्षिक ढांचे के उस सुदृढ़ नींव को तैयार कर दिया जिस पर स्वतंत्रता के बाद बिहार में आधुनिक शिक्षा का विकास हुआ था। इस प्रकार से ये टॉपिक आपका कवर हो गया।
इस टॉपिक से संबंधित कुछ भी प्रश्न अगर आता है तो जैसा कि हमने शुरू में ही दो तीन प्रश्न बताए थे, उस आधार पे आप उस प्रश्न को, इस पॉइंट को शामिल करते हुए आप अपना प्रश्न तैयार कर सकते हैं, अपना उत्तर लिख सकते हैं और बढ़िया तरीके से लिख सकते हैं, अच्छे ढंग से लिख सकते हैं। ठीक है, अब हम चलेंगे आगे, बात करेंगे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के सामाजिक आर्थिक चिंतन। भारत में समाजवादी आंदोलन में लोहिया का महत्वपूर्ण योगदान को देखा जा सकता है। ये अपने विशिष्ट चिंतन से समाजवादी आंदोलन के भारतीय स्वरूप को गढ़े थे और सामाजिक, आर्थिक तथा राजनीतिक अन्याय के हर रूप के विरुद्ध इन्होंने लड़ाई भी लड़ी थी। परिचय हो गया आपका। अब हम बात करेंगे चिंतन की। तो भैया सामाजिक आर्थिक चिंतन को हम कुछ निम्न अलग अलग बिंदुओं से देख सकते हैं। जैसे सामाजिक चिंतन के रूप में देखना चाहें तो इसमें समाज में स्त्री पुरुष समानता पर बल देते थे। याद रखना, समाजवादी विचारधारा के समर्थक थे, मतलब इस विचारधारा के समर्थक होने के कारण ये सामाजिक आर्थिक समानता की समाज के हर स्तर पर स्थापना के समर्थक थे। समाज में उच्च और निम्न जातियों के बीच विभाजन को भारतीय समाज के लिए घट घातक मानते थे ये, ठीक है। आगे हम देखेंगे लोकतांत्रिक समाजवाद पर बल देते थे कि अवसर की समानता, स्वतंत्रता के आधार पर भारतीय समाज में एकत्व स्थापित करना चाहते थे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया। मतलब इस प्रकार से वो लोकतांत्रिक समाज की स्थापना पर बल देते थे। याद रखना, आप लोग प्रश्न जब लिखते हैं तो आपका जो उत्तर है वो कहीं ना कहीं किसी एक शब्द के इर्द गिर्द घूमता रहता है। मतलब आप हर एक लाइन में उस शब्द का प्रयोग जरूर कर देते हैं, तो इससे आपको बच के रहना है, ठीक है, ध्यान रखना। अगर मान लीजिए डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आप लिख रहे हैं और एक पेज में अगर आपने पाँच बार लिखा है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, तो राम मनोहर लोहिया तीन पचे पंद्रह शब्द ये एक्स्ट्रा हो जाते हैं। वो पंद्रह शब्द में कुछ और भी आप लिख सकते हैं। वो शब्द पूरा करने की कोशिश मत करिए आप, बल्कि अपने उत्तर को पूरा करने की कोशिश करिएगा, ठीक है। तो लोकतांत्रिक समाजवाद पर ये बल देते हैं, गांधीवादी आदर्शों के सम्मिश्रण पर अधिक जोर देते हैं। समाजवादी विचार के विचारधारा के इस आदर्श के अनुरूप वो चाहते हैं कि देश में समाज का विकास और उन्नति हो, ठीक है। उनका मानना है कि सभी प्रकार के अन्यायों के विरुद्ध नागरिक अवज्ञा आंदोलन होना चाहिए, उसमें नई विश्व व्यवस्था सृजित होनी चाहिए, जिसके अंतर्गत भैया किसान, कामी, कामगार, गरीब, शहरी गरीब जो हैं, इन सबको शामिल करना चाहिए। साथ में क्या हो, उससे फायदा ये होगा कि लोकतांत्रिक समाजवाद स्थापित हो सकता है। तो गांधीवाद का भी दर्शन मिलता है इनसे कुछ, है ना। आगे हम देखें, पुरुष प्रधानता आपत्तिजनक जाति व्यवस्था के विरुद्ध थे ये। तो लोहिया कहते हैं कि भैया समाज में पुरुष प्रधानता आपत्तिजनक जो जाति व्यवस्था है ना, ये भारत में की सामाजिक संरचना को दुर्बल बना देता है, ठीक है। उन्होंने सामाजिक बुराइयों के उन्मूलन के लिए युवा वर्ग को, जो युवा वर्ग है ना, उसको सामाजिक पुनर्निर्माण की प्रक्रिया में आगे आने की वकालत करते हैं कि कहते हैं कि ये लोग सामने आएंगे तो ये चीज़ें धीरे धीरे ख़त्म होंगी, ठीक है।
अब आर्थिक चिंतन की बात करें तो कृषकों की भूमिका पर बल देते हैं, ठीक है। कृषकों की भूमिका पर भूमिका पर बल देते हुए बोलते हैं कि ये देश के सामाजिक आर्थिक विकास में कृषकों की भूमिका पर बल देते हुए कहते हैं कि भैया ये हमेशा होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि वो जानते थे कि देश की आत्मनिर्भरता और आर्थिक उन्नति में कृषकों की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। और दूसरा पॉइंट बनाएंगे तो योजनाबद्ध विकास पर बल देते हैं। समाज में आर्थिक समानता लाना है तो लोहिया कहते हैं कि भैया पूंजीवाद की समाप्ति होनी चाहिए, ठीक है। और उनका ये मानना था कि समाज में अगर उपलब्ध जो संसाधन हैं उनका समरूप वितरण होना चाहिए, इससे योजनाबद्ध विकास संभव हो सकेगा, ठीक है। फिर कहते हैं विकेंद्रीकृत समाजवाद के प्रस्तावक हैं ये। तो विकेंद्रीकृत समाजवाद के प्रस्तावक के रूप में बताते हैं कि मशीनें हैं, सहकारी श्रमिक हैं, ग्रामीण शासन है, पूंजीवादी शक्तियों के विरुद्ध होना चाहिए। ये लोकतांत्रिक शक्ति के रूप में काम करते हैं भाई, इनको थोड़ा सा ये इन सब में नहीं, जबकि इनको मशीनों को, सहकारी श्रमिकों को, ग्रामीण शासन को, इन सबको क्या करना चाहिए, लोकतांत्रिक रूप से बढ़ावा देना चाहिए, ठीक है। पूंजीवाद की शक्तियों से अलग रखना चाहिए। फिर ये मार्क्सवाद से भी थोड़ा अलग हटके सोचते हैं। जैसे कहते हैं कि मार्क्सवाद, जहाँ पे क्या कहते हैं मार्क्सवाद कि औद्योगिक रूप से विकसित जो समाज है उसमें क्रांति होनी चाहिए। लेकिन लोहिया वहीं पे कहते हैं कि भारत में ऐसी क्रांति की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मार्क्सवाद का क्या कहना है कि क्षमतानुसार, उनकी ज़रूरत के अनुसार उनको संसाधन मिलने चाहिए, तो ये ठीक नहीं है। तो ये कहते हैं कि कि लघु प्रौद्योगिकी विकेंद्रीकृत अर्थव्यवस्था जो है वो भारतीय, भारत के सामाजिक विकास, सामाजिक और आर्थिक विकास में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है, ठीक है। यहाँ पे मार्क्सवाद की ज़रूरत नहीं है। निष्कर्ष के रूप में हम बता सकते हैं कि हम कह सकते हैं कि भैया लोहिया का सामाजिक आर्थिक चिंतन जो है अनुभवजन्य साक्ष्य पर आधारित था, और यही कारण है कि आज भी हम भारत में देख सकते हैं कि इनके सामाजिक आर्थिक चिंतन देश के नीति निर्माताओं का मार्गदर्शन करते हैं। अब एक चीज़ और याद रखना, वर्तमान प्रासंगिकता के रूप में अगर आपको ध्यान रखना है तो थोड़ा आप ध्यान रख सकते हैं दो चार पॉइंट के रूप में। जैसे आज के समय में देखेंगे मनरेगा, मनरेगा चल रहा है ना, मनरेगा तहत काम का अधिकार है कि सौ दिन का काम का काम होना चाहिए सबके पास। अगर पंद्रह दिन बीच में काम नहीं मिलता है तो उनको पेमेंट भी करनी पड़ेगी हर हालत में, ठीक है। प्रधानमंत्री आवास योजना चलाई जा रही है, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना आप देख सकते हैं। अवसर के मामले में महिलाओं को आरक्षण के की भी सुविधा दी गई है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस सिस्टम है, आप देख सकते हैं बड़े धड़ल्ले बहुत अच्छे से चल रहा है, बहुत अच्छे से काम कर रहा है, ठीक है। बड़ी अच्छी खासी स्थिति में सरकार के द्वारा ये प्रयास किया जा रहा है कि जो अंतिम स्तर पर बैठा हुआ भारत में व्यक्ति है उसको भी भोजन की व्यवस्था होनी चाहिए, उसको भी पौष्टिक आहार मिलना चाहिए, ठीक है।
अंत्योदय जैसी योजना हमारे यहाँ चल रही है। अंत्योदय का मतलब ही यही है कि जो अंतिम पायदान पर बैठा हुआ व्यक्ति है उसको भी खाद्य सुरक्षा मिलनी चाहिए, ठीक है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली, कन्या उत्थान योजना इत्यादि। अब इनको आप बिहार के परिप्रेक्ष्य में भी देख सकते हैं कि बिहार की सरकार के कुछ ऐसी योजनाएँ हों, उनको भी आप शामिल कर सकते हैं वर्तमान प्रासंगिकता के रूप में। भारत में बात करेंगे तो भारत में ये सब तो हो जाएंगे, बिहार में भी लेकिन आपको शामिल करना चाहिए। इससे क्या हो जाएगा, इससे बेनिफिट ये हो जाएगा, मान लीजिए आपने अड़तीस नंबर का प्रश्न सॉल्व किया है और आपने वर्तमान प्रासंगिकता बता दी, मान लीजिए उस प्रश्न में आपको मिलना हो अट्ठारह नंबर, तो ये मान के चलना उस प्रश्न में आपको बाईस नंबर कन्फर्म मिल जाएगा। ये वर्तमान प्रासंगिकता बताने का एक पर्पज है कि आपके माइंड को प्रदर्शित करता है कि आप किस तरीके से हर एक चीज़ के प्रति, हर एक भावनाओं के प्रति, हर एक मतलब विचारों के प्रति आप कितने सजग रहते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपना प्रश्न लिख सकते हैं। और हर एक प्रश्न में याद रखिए निष्कर्ष देना बहुत ज़रूरी है। निष्कर्ष अगर आप नहीं देते हैं तो मान के चलिए कि आपका प्रश्न जो है ना अधूरा हो जाएगा, ठीक है। प्रश्न को सही तरीके से लिखिए, जिस तरीके से प्रश्न पूछा गया उसी तरीके से उत्तर लिखना है। ये नहीं कि हाथ की जगह पैर, पैर की जगह हाथ, नाक की जगह मुंह, मुंह की जगह कान, ऐसा कुछ नहीं करना है। एक सीरियल वाइज स्टेप से आपको अपना प्रश्न लिखते रहना है और लिखते हुए निष्कर्ष के साथ आपको अपना उत्तर समाप्त करना है। इससे आपको अच्छा खासा अंक मिल जाएगा, ठीक है। तो इसी के साथ आज की वीडियो हम यहीं समाप्त करेंगे और अगली वीडियो के साथ मिलेंगे। और अगली वीडियो जो होगी वो सांख्यिकी विश्लेषण से संबंधित होगी। उसमें हम करीब एक ही वीडियो में निकाल देंगे, करीब चार तीन साल का पेपर ख़त्म कर देंगे, उनका पूरा व्याख्या करेंगे। तो अभी आप इतना ही आपके आज के लिए है और अगले वीडियो के साथ कल मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।